Rajeev Ranjan मेरे सहयोगी इस चर्चा में शामिल हैं हमारे साथ। राजीव, आपकी तरफ मैं रुख करना चाहूंगा क्योंकि महाधिवेशन हो रहा है कांग्रेस का, लेकिन बहुत कम वक्त, बहुत कम ऐसे अधिवेशन हुए हैं जब गांधी परिवार की अध्यक्षता के बिना इस तरह के अधिवेशन हुए। इस बार मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस के अध्यक्ष हैं। आपको लग रहा है रणनीति में बदलाव होगा, नई कांग्रेस नजर आएगी? 2024 को लेकर कांग्रेस आज कोई बड़ा ऐलान कर सकती है? किस तरह से देख रहे हैं आप इस अधिवेशन को, बदली हुई कांग्रेस को?
देखिए रवि, ये पचासीवां महाधिवेशन है कांग्रेस पार्टी का और ये रायपुर में तीन दिन चलेगा। आज से शुरुआत हो रही है, लेकिन महत्वपूर्ण दिन कल है 25 फरवरी, जब राजनीतिक और आर्थिक प्रस्ताव पेश होंगे और तभी पता चलेगा कि 2024 के लिए राजनीतिक रणनीति कांग्रेस पार्टी की क्या है और किस तरह से चुनाव में जा रही है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो विरोधी दल हैं भारतीय जनता पार्टी के, जो अलग-अलग क्षेत्रीय क्षत्रप है, जो क्षेत्रीय राजनीतिक दल हैं, उनके साथ कांग्रेस पार्टी अपना रिश्ता कैसे लेकर के आगे बढ़ेगी, ये मुझे लगता है कि कल के राजनीतिक प्रस्ताव से बहुत कुछ साफ हो सकता है। लेकिन एक बात तो है जो दिखाई दे रहा है एकदम साफ-साफ रवि, कि पचा रायपुर में कांग्रेस पार्टी अपना महाधिवेशन कर रही है और उसी की गठबंधन वाली सरकार जो बिहार में है, जो आरजेडी जेडीयू कांग्रेस गठबंधन की एक तरफ सरकार है, उसी सरकार के दो महत्वपूर्ण जो धड़े हैं आरजेडी और जेडीयू, वो कल अपनी ताकत का प्रदर्शन पूर्णिया में कर रहे हैं और महागठबंधन की पहली रैली कर रहे हैं। 9 अगस्त के बाद, 9 अगस्त जब 2022 को तेजस्वी और नीतीश कुमार साथ आए थे, उसके बाद अपनी ताकत का प्रदर्शन पूर्णिया में, जो सीमांचल का इलाका है बिहार में, जहां से अमित शाह ने बीजेपी का शंखनाद 2024 का किया है, उसी के बगल से ये जो शंखनाद कर रहे हैं नीतीश कुमार और तेजस्वी, वहां जो लोग पूर्णिया से में गए हुए हैं, उन्होंने मुझे बताया कि कांग्रेस पार्टी का के नेताओं के पोस्टर और बैनर वहां पर नहीं लगे हुए हैं। तो एक, एक बड़ी बात, एक बड़ा झटका जो रायपुर में आएगा वो पूर्णिया से भी आ सकता है, जहां पर कांग्रेस पार्टी उनके गठबंधन में शामिल तो है और विपक्षी एकता की बात नीतीश कुमार सबसे ज्यादा करते हैं, वही नीतीश कुमार अपनी और तेजस्वी की संयुक्त ताकत को दिखाने का प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस को अलग थलग ऐसा लग रहा है कि करने की कोशिश है। तो कल जो एक संदेश आपको रायपुर से राजनीतिक मिलेगा 2024 के लिए, उससे कहीं बड़ा और उससे कहीं ज़्यादा निगाहें पूर्णिया की उस रैली पर लगी होंगी। और जब विपक्ष 2024 में नरेंद्र मोदी के साथ एक जुट होकर लड़ने की बात कर रहा है, वैसे में 25 फरवरी की तारीख ही ये दिखा रही है कि विपक्ष में अभी फिलहाल एकजुटता नहीं है, क्योंकि रायपुर से कोई और संदेश आ सकता है और पूर्णिया से कोई और संदेश आ सकता है।
ठीक है, तमाम राजनीतिक मेहमान भी इस चर्चा में शामिल होंगे।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.